स्किन को ज़्यादातर जो प्रॉब्लम होती है ना, वो ये होती है कि हम ब्यूटी टूल्स को, makeup brushes को, स्पंजेस को इनकी सही सफाई नहीं रखते, जिसकी वजह से हमें फेस पर पिंपल्स, ब्रेकआउट जैसी प्रॉब्लम को फेस करना पड़ता है। तो देखिए आज हम कितनी आसानी के साथ हम अपने ब्यूटी टूल्स को, makeup brushes को, ब्यूटी ब्लेंडर्स को घर पर डिसइनफेक्ट कर सकते हैं और इनकी डीप cleaning कर सकते हैं। बट अगर आप मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं, मेरी वीडियो को फर्स्ट टाइम वॉच कर रहे हैं, तो वीडियो को जस्ट वॉच नहीं करना, चैनल को सब्सक्राइब करना है ताकि मेरी Youtube फैमिली का हिस्सा बने। और वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, बेल आइकन को हिट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो विदाउट टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं अपनी आज की वीडियो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, welcome back to my channel. कैसी है Youtube फैमिली? होपफुली आप सब लोग ठीक होंगे, खुश होंगे, इंजॉय कर रहे होंगे अपनी लाइफ। तो आज की वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि हम अपने ब्यूटी ब्लेंडर्स को, ब्यूटी टूल्स को, ब्यूटी Brushes को हम कैसे क्लीन अप कर सकते हैं। बहुत सारे लोग नहीं करते हैं बिकॉज़ इनकी सफाई बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इन्हीं की वजह से हमें पिंपल्स हंड्रेड में से एटी परसेंट हमें पिंपल्स और ब्रेकआउट जैसी प्रॉब्लम इन Brushes को यूज़ करने से होती है। ठीक है, हम लोगों ने ले लेना है गर्म पानी। ठंडा इसलिए नहीं ले रही, अगर समर में आप कर रहे हैं तो नॉर्मल टेम्परेचर वाला आप पानी ले सकते हैं, बट विंटर्स हैं तो विंटर्स में ठंडे पानी में ये Brushes साफ़ नहीं होंगे। तो आपने थोड़ा सा गर्म पानी लेना, उसमें ऐड कर लेना है two tablespoon baby shampoo. Baby shampoo अगर आप लोगों के पास नहीं है तो आप इसमें कोई भी शैम्पू यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पर अगर आप लोगों के पास हाइड्रोजन परऑक्साइड है तो आप उसमें वो भी ऐड कर सकती हैं। मेरे पास नहीं थी तो मैंने ऐड नहीं की। देन आप लोगों ने कोई भी कंडीशनर ले लेना है बिकॉज हमने इन ब्यूटी ब्लेंडर्स की डीप cleaning करनी है। बहुत सारे ब्रश सिंथेटिक होते हैं, कोई नेचुरल हेयर से बने हुए होते हैं, तो इनको बहुत ज़्यादा स्मूथ करने के लिए, इनको और ज़्यादा इनकी लाइफ टाइम को बढ़ाने के लिए यहाँ पर मैं कंडीशनर ऐड करती हूँ ताकि ये और ज़्यादा स्मूथ हो जाए। और ब्यूटी Brushes की लाइफ को बढ़ाना चाहते हो ना अगर आप, तो इनकी cleaning बहुत ज़रूरी है। अगर आप हर वीक में एक बार क्लीन करते हैं इनको तो इनकी लाइफ टाइम और ज़्यादा हो जाती है। बट बहुत सारे लोग नहीं करते हैं, मैं भी ऑनेस्टली नहीं करती हूँ। तो अगर वीक में नहीं कर सकते तो मंथ में एक बार ज़रूर इनकी cleaning किया करें बिकॉज़ इनकी cleaning बहुत ज़रूरी है। स्किन को ज़्यादा जो प्रॉब्लम्स होती हैं वो ये beauty tools, beauty brushes, sponges, इनकी सही सफाई नहीं रखती। और हम सोचते हैं कि इनको क्यों इतना फ्री क्वान्टिटी साफ़ करते रहना चाहिए, क्योंकि हम किसी के साथ शेयर तो करते नहीं हैं, सिर्फ हम ही यूज़ करते हैं। बट जो हमारी डेड स्किन होती है ना, वो शीट करती है, झड़ती है, और इस डेड स्किन के छोटे छोटे पार्टिकल्स डेड स्किन के साथ मिलकर हमारी जो एयर में डस्ट होती है इसके साथ मिलकर बैक्टीरिया में चेंज हो जाती है और वो हमारी स्किन पर इन्फेक्शन कॉज करते हैं। पिंपल्स ब्रेकआउट वगैरह का एक बहुत बड़ा रीज़न ये भी होता है कि हम अपने Brushes को डीप क्लीन नहीं करते, इनकी cleaning का बिल्कुल ख्याल नहीं रखते, जिसकी वजह से हमारी स्किन पर इस तरह के प्रॉब्लम हमें फ़ेस करने पड़ते हैं। इस इस पानी में आप लोगों ने इसको हाफ़ एन आवर के लिए रख देना है, छोड़ देना है बिल्कुल, ताकि इसमें जितना भी मैंने काफ़ी टाइम से वॉश नहीं किया हुआ ऑनेस्टली, क्योंकि मैं हाथ से ही फिंगर से ही यूज़ करती हूँ, अपने Makeup वगैरह करने के लिए फ़िंगर यूज़ करती हूँ। तो इसको अच्छे से आपने क्लीन अप डीप क्लीन करना है। हाँ, अगर आपके बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा Brushes ख़राब हैं तो आप इसमें थोड़ा सा वन टेबल स्पून विनेगर भी ऐड कर सकती हैं। आधा घंटा या घंटा रखने के बाद आपने इसको कर लेना है क्लीन अप। आप लोगों ने कोई टिश्यू ले लेना है या आपने टॉवल ले लेना है। आपने इसके ब्रिस्टल को इस तरह अच्छे से पानी में मार के, because ये बहुत ज़्यादा गंदे थे, और इस तरह करके आपने इसकी सफाई करनी है, इसकी cleaning करनी है, ताकि इसके अंदर से जो भी डस्ट मटेरियल है वो निकल जाए और ब्रश बिल्कुल क्लीन अप हो जाए। ये देख सकते हैं अभी भी इसमें है। तो इसको अच्छे से क्लीन अप करने के बाद ऐसे ब्रश, ऐसे आप स्पंज से भी इसको, इसके जितनी भी डर्ट पार्टिकल हैं वो सब आप निकाल लें। Then आपने कोई भी साफ़ पानी लेना है, इसके बाद वो पानी आप गर्म भी ले सकते हैं, because winter में आपने मस्त गर्म पानी ही लेना है। अगर समर होता तो नॉर्मल पानी लेते, तो ठंडे पानी से ये Brushes बिल्कुल भी साफ़ नहीं होंगे, आपने गर्म पानी ही लेना है। Then आपने इन Brushes को, जितने सारे Brushes हैं इनको ऐसे निचोड़ के आपने साफ़ पानी के अंदर डाल देना है। देख सकते हैं कितना ज़्यादा पानी गंदा हो चुका है और आप लोगों को पता ही नहीं होता इनमें कितने ज़्यादा बैक्टीरिया होते हैं जो कि आपकी स्किन पर पिंपल कॉज करते हैं। एक और पिगमेंटेशन जैसी आपकी स्किन पर प्रॉब्लम फेस करनी पड़ सकती है आपको। इनकी सफाई बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, इनकी cleaning बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, because आप तो एक तो आप कहते हैं कि यार हम ख़ुद यूज़ करते हैं, अपने फेस पे यूज़ करते हैं, तो हम इनको इतना वॉश क्यों करें, बट आपको नहीं पता कि इनमें कितने ज़्यादा आपकी डेड स्किन जो उतरती है ना वो उसके अंदर अब्जॉर्ब हो जाती है, और जैसे जैसे आप Makeup करते हैं वो आपकी स्किन पर वापस बैक्टीरिया कॉज करती है और आपकी स्किन पे पिंपल्स आ जाते हैं। फिर ये जो कहते हैं ना कि हमने रात को Makeup वॉश नहीं किया तो हम सो गए और सुबह पिंपल हो गया, तो वो इसी की वजह से होते हैं, इन Brushes की वजह से ही आपकी स्किन पर पिंपल्स आते हैं। तो आप लोगों ने बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है इनकी cleaning का, वीक में ना सी टू वीक में या तीन वीक के बाद मस्ट आपने Brushes को वॉश करना है, ताकि आप लोगों का फेस पर कोई भी इस तरह का प्रॉब्लम आपको फेस ना करना पड़े। Then आपने इसको अच्छे से वॉश करने के बाद ये देख सकते हैं इसमें कितना ज़्यादा गंद है और आप लोगों को पता ही नहीं होता। देखने में तो ये Brushes साफ़ नज़र आते हैं, बट जब आप इनको वॉश करते हैं ना फिर आपको पता होता है कि यार कितना सारा आपने मवाद जमा करके रखा हुआ है इन Brushes के अंदर। तो इनको अच्छे से कर लेना आपने वॉश साफ़ पानी में। अगेन इसको मैं डालूँगी, ये देख सकते हैं ये वाला भी पानी बहुत ज़्यादा गंदा हो चुका है, इसके अंदर इतना ज़्यादा गंद है, छुपा हुआ गंद है जो कि आपको नज़र नहीं आता। अगर इसकी अच्छी सी cleaning की जाए ना तो आपकी स्किन पर कोई भी इस तरह की प्रॉब्लम नहीं आएगी।
देन आपने अच्छे से ये ब्रश को ये देख सकते हैं, इसके अंदर कितना ज़्यादा गंद है, कितना ज़्यादा इस पर Makeup लगा हुआ है। इसको अच्छे से वॉश करना है। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, बिकॉज़ मैं आप लोगों के लिए इतनी मेहनत से यार वीडियोस बना के लाती हूँ। आप लोग वीडियो देख के तो चले जाते हो मगर सब्सक्राइब नहीं करते, तो सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि मेरी भी थोड़ी मुझे मोटिवेट होता है, ताकि मैं आप लोगों के लिए और अच्छी अच्छी वीडियो बना के लाऊँ, आप लोगों के लिए और स्किन केयर हेयर केयर वाली रेमेडीज़ बना के लाऊँ। अगर आप लोगों ने किसी और टॉपिक पर वीडियो देखनी है, कोई प्रॉब्लम है आपको फेस के हवाले से, हेयर के हवाले से, तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं, मैं आप लोगों के लिए इस टॉपिक पर वीडियो बनाऊँगी। तो इसको Brushes को साफ़ करने के बाद आप लोगों ने मुझे फ़ीडबैक ज़रूर देना है और आपने ये भी बताना है कि आप लोग Brushes साफ़ करते हैं या नहीं, नहीं करते होंगे, ऑब्वियसली नहीं करते होंगे। तो आप लोगों ने आज से अपनी Brushes की सफाई करनी है। देन इसको अपने अच्छे से वॉश करने के बाद अगेन दूसरा पानी चेंज करना है इसको तीन बार, या आप टैप वाटर भी ले सकते हैं, उसके नीचे आप एक एक ब्रश करके इसको वॉश कर लें। देन आपने कोई भी साफ़ टॉवल लेना है, माइक्रो फाइबर टॉवल यूज़ करना है ताकि उससे जिसकी ब्रिस्टल है वो ख़राब ना हो। आपने एक एक करके इन Brushes को इस टॉवल के अंदर डाल देना है और इसको अच्छे से आपने ड्राई कर लेना है। ड्राई करने के लिए आप इसको धूप में भी रख सकते हैं, आप इसको हैंगर में भी हैंग कर सकते हैं, बट मैं प्रेफर करती हूँ कि धूप में जितनी धूप लगेगी इसके अंदर से जो भी बैक्टीरिया वगैरह है वो सब किल हो जाएगा और Brushes बिल्कुल डीप क्लीन हो जाएंगे, इसके अंदर किसी किस्म का बैक्टीरिया नहीं रहेगा। देन आपने अच्छे से इसको ड्राई किया। ड्राई करने के बाद मैं रात को वीडियो बना रही हूँ तो मैं इसको सुबह जाके ड्राई करूँगी। ये देख सकते हैं मैंने धूप में रखा और कितना फ्लफ़ी सा ब्रश हो गया। और ये मेरे पास Brushes फाइव ईयर्स से हैं और आप देख सकते हैं कि ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं, उसके ब्रिस्टल ख़राब।
आई होप कि आपको मेरी आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। मिलती हूँ अपनी नेक्स्ट वीडियो में। दुआ में याद रखिएगा। Allah हाफिज़।